धन्यवाद। आप सबका बहुत धन्यवाद। बहुत सारे चिर परिचित चेहरे। अच्छा लगता है कि आप लोगों से बात हो रही है, लेकिन कहीं पर बहुत दुखी हूँ और राहत हूँ। मैं आज ही सवेरे महाराजगंज से वापस आई और मैं बता रही थी थोड़ी देर पहले कि ट्रेन में मुझे एक व्यक्ति मिले, उन्होंने मुझसे पूछा, आप सुप्रिया जी हैं महाराजगंज से? मैंने कहा हाँ। उन्होंने कहा, आप लोग ये चिन्मयानंद जी के बारे में कुछ क्यों नहीं करते हैं? मैंने कहा, हम तो करते हैं, भाजपा नहीं करती है। लेकिन ये सिर्फ एक राजनीतिक मुद्दा नहीं है, कहीं पर दुख है, क्षोभ है, एक पीड़िता है, एक औरत है जिसने कहा है कि मेरे साथ एक डेढ़ साल तक यौन शोषण हुआ। उसने हिम्मत दिखाई कि वो बाहर आकर उस मामले में बोल रही है। उसने एक सौ चौसठ, वन सिक्सटी फोर सेक्शन के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने बयान तक दिया है। ग्यारह घंटे उससे पूछताछ हुई है, उसके पिता से पूछताछ हुई है, लेकिन जो आरोपी है वो खुला घूम रहा है। और मैं इसलिए कहती हूं क्योंकि अगर आप कोई भी डेटा उठाकर देखिए, एक दो हज़ार छह का last national crime record bureau का डेटा है, सिर्फ उनतीस परसेंट रेप केसेस रिपोर्ट किए जाते हैं, सत्तर परसेंट से अधिक रिपोर्ट, केसेस अनरिपोर्टेड जाते हैं रेप के। अभी नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे ने बोला कि निन्यानवे परसेंट रेप केसेस अनरिपोर्टेड जाते हैं। तो तारीफे काबिल है कि किसी ने ये हिम्मत दिखाई कि उसने बाहर आकर इस रेप के बारे में बात करी, क्योंकि ये रेप चार्ज एक बहुत शक्तिशाली व्यक्ति के अगेंस्ट है। और होता क्या है, वो आज शायद हार कर, दुखी होकर, परेशान होकर कहती है कि मैं आत्मदाह कर लूं तब क्या मेरे केस पर कार्रवाई होगी, क्या मैं मिट्टी का तेल छिड़क कर जला लूं तब मेरे केस पर कार्रवाई होगी। और कहीं गुस्सा इसलिए आता है क्योंकि ये केस और उन्नाव रेप केस की जो समानता है वो दहलाने वाली है। मैं uttar pradesh से हूं, जिस तरह का क्राइम रिकॉर्ड वहां पर है आप सब लोग परिचित हैं उससे, लेकिन कहीं पर उन्नाव केस की और इस shahjahanpur पीड़िता के केस का मोड़ एक जगह आके रुक जाता है और सवाल ये उठता है कि बार बार uttar pradesh में सेम स्टोरी सेम कहानी उसी मोड़ पर आकर क्यों रख, रुकती है? किसको संरक्षण है, किसका हाथ है चिन्मयानंद जी पर? कृष्णपाल सिंह उनको कहना चाहिए, स्वामी चिन्मयानंद कह के हम शायद संतों का अनादर करते हैं। किसका हाथ है, किसका संरक्षण है चिन्मयानंद जी पर कि उनके खिलाफ कोई कार्रवाई क्यों नहीं होती है? कल एक एसआईटी का गठन जो हुआ था, जो कोर्ट मॉनिटर्ड एसआईटी है, नीरज अरोड़ा जिसके हेड हैं, आईजी uttar pradesh पुलिस में हैं, उन्होंने बड़े दमखम के साथ कहा कि मैं अपनी बात न्यायालय को बताऊंगा, मैं मीडिया ट्रायल से भयभीत होने वालों में से नहीं हूं। अच्छी बात है, मत भयभीत होइए, लेकिन यह जरूर याद रखिएगा कि इसी योगी सरकार ने दिसंबर दो हज़ार सत्रह को पूरी कोशिश करी थी कि चिन्मयानंद जी के खिलाफ जो दो हज़ार ग्यारह का रेप मामला है वो वापस ले लिया जाए। वो तो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने उस पे अपना दमखम के साथ बोला ये वापस नहीं लिया जा सकता है। मैं निष्पक्षता पर टिप्पणी नहीं कर रही हूं, लेकिन ये उसी uttar pradesh सरकार के पुलिस अधिकारी हैं जो इस एसआईटी के हेड हैं। आप खुद इस पर अपनी कंक्लूजन और अपना, अ, केस बना सकते हैं। 11 घंटे पूछताछ होती है उस पीड़िता से, उसके पिता को जिलाधिकारी तक कहता है किसके खिलाफ एफआईआर कर रहे हो, लेकिन आरोपी के खिलाफ ना तो एफआईआर हुई है ना उनकी गिरफ्तारी हुई है। वो दस्त के बहाने अपने घर पे और अब एक वार्ड में एडमिट हो जाते हैं। कहीं पर सवाल यह जरूर उठता है कि कब तक हम लोग मौन दर्शक बन के बैठे रहेंगे, लेकिन उससे बड़ा सवाल यह उठता है कि कब तक यह सरकार चुप रहेगी। क्यों 300 दिन की चकाचौंध कर इंटरव्यू पे इंटरव्यू देने वाले योगीजी इस बात पर चुप हैं? क्यों प्रधानमंत्री तितली उड़ाते हैं लेकिन इस बात पर चुप हैं? क्यों गृह मंत्री अमित शाह कहते हैं कि हमें औरतों का संरक्षण करना चाहिए और चिन्मयानंद के मामले पर चुप हैं? क्या उन्होंने उन्नाव से कोई सबक नहीं सीखे हैं? अंतोगत्वा उनको सेंगर को अपनी पार्टी से निष्कासित करना पड़ा था क्योंकि आप लोगों ने पुरजोर तरीके से वो लड़ाई लड़ी थी। क्यों ये बात आज चुप है? और सबसे बड़ी बात यह है कि सबूत से या विटनेस से छेड़छाड़ की बात होती है। क्या चिन्मयानंद बाहर रहकर सबूत से और विटनेस से छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं? जिस लॉ कॉलेज की वो स्टूडेंट है, एसएस लॉ कॉलेज, उसी लॉ कॉलेज के संरक्षक हैं चिन्मयानंद जी। क्या वहां पर सबूतों से, क्या वहां पर गवाहों से छेड़छाड़ नहीं करी जा सकती है? उनको क्यों ये छूट दी गई है? क्यों एसआईटी उनके खिलाफ एफआईआर या गिरफ्तारी का मामला नहीं उठा रही है? क्यों भाजपा के शीर्ष नेता और क्यों वो महिलाएं जो चुनकर आई हैं और जो ना भी चुनकर आई हैं, सरकार में बड़े पदों पर हैं, आज चुप बैठी हैं? वो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करती थी, वो बात करती थी औरत के संरक्षण की, वो बात करती थी औरतों के अधिकार की, आज वो क्यों चुप बैठी हैं? और मेरे साथ शायद इस मामले को लेकर इसलिए ज्यादा प्रश्न उठता है क्योंकि मैं uttar pradesh से हूं। जब मैं मीडिया में आप लोगों के जैसे थी और लोग कहते थे आप कहां से हैं, मैं uttar pradesh से हूं, लोग कहते थे अरे बाप रे वहां पर तो बड़ा बुरा होता है। आज जब खुद जाकर देखती हूं, जब ट्रेन में लोग पूछते हैं कि क्या हो रहा है, कहीं मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे लोग, और सवाल इसलिए भी उठता है क्योंकि चिन्मयानंद जी 3 बार एमपी रह चुके हैं, वो भारत सरकार में MOS minister of state home थे, गृह मंत्री थे, वो कानून को अच्छी तरह से जानते, जानते हैं और उसके बाद भी वो खुले छूट की आजादी के साथ घूम रहे हैं। एक छोटी सी बात कहूंगी, मोटर व्हीकल एक्ट आया और उसमें कहा गया कि जो लोग कानून के रक्षक हैं, जो उस कानून को समझते हैं, उनके ऊपर डबल पेनल्टी लगेगी।
चिन्मयानंद जी जैसे लोग जो कि सरकार में रह चुके हैं, गृह मंत्री रह चुके हैं और संत हैं, जिन पर समाज सुधारने का अधिकार और जिन पे उसकी संरक्षणा होनी चाहिए, जब उन पर ऐसा आरोप आता है तो उनको तो चौगनी सजा मिलनी चाहिए। तो मेरे सिर्फ चार सवाल हैं। क्यों चिन्मयानंद जी आज खुले घूम रहे हैं? क्या वो गवाहों और सबूतों के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं? क्यों योगी सरकार चुप है? क्यों यह संरक्षण मिल रहा है? किसका हाथ है चिन्मयानंद जी के ऊपर? क्यों प्रधानमंत्री से लेके गृह मंत्री तक चुप है? और क्या भाजपा के शीर्ष नेता, जिसमें मैं भाजपा की महिला नेताओं की बात करती हूं, क्यों वो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को मात्र एक कागजी शेर बनाकर मौन बैठे हुए हैं? क्या भाजपा से बेटी बचाना है? यह सवाल आप सब लोगों को उठाना चाहिए और करना चाहिए। किस चीज का इंतजार हो रहा है यहां पर? सबसे पहले तो सरकार को यह साबित करना होगा कि वो पीड़िता के साथ खड़ी है या आरोपी के साथ खड़ी है। और मुझे ऐसा लगता है uttar pradesh में सरकार आरोपी के साथ खड़ी है। चिन्मयानंद जी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई है। 11 घंटे पीड़िता से पूछताछ हुई है, उसके पिता से पूछताछ हुई है, उसके ऊपर दबाव बनाया गया है। जिला अधिकारी महोदय का नाम ले तक कर उसने बोला, इंद्र विक्रम सिंह शायद उनका नाम है, कि उन्होंने मुझसे कहा कि किसके खिलाफ आप कर रहे हैं। ये सब देखते हुए एक बात साफ है कि चिन्मयानंद को या कृष्णपाल सिंह जिनका नाम है, उनको सरकार का, उनको अपनी पार्टी का संरक्षण है। और जैसा कि आपने कहा योगी पीड़िता से नहीं मिले हैं, वो भूतकाल में पीड़िता से कब मिले थे उसकी बात हम लोग को जरा आप बताएं। वो कभी नहीं मिलते हैं। और कहीं पर ये दोहरा मापदंड है, एक तरफ आप बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं और दूसरी तरफ जब आपकी पार्टी का एक व्यक्ति कटघरे में खड़ा है, आप बजाय उसके खिलाफ कोई कदम उठाएं, आप कटघरे में खड़ा कर देते हैं एक पीड़िता को, बर्डन ऑफ प्रूफ आज उसके ऊपर है।
सबसे पहले मैं आपका पहला सवाल का जवाब देना चाहूंगी कि ये स्कीम के बारे में। ये स्कीम पहले 2016 में भी दो अलग-अलग फेजेस में आप सरकार ने लागू किया था और अभी वो क्लेम कर रहे हैं कि ये पोल्यूशन के लिए बहुत ही इफेक्टिव था, इसलिए फिर से इसको दोहरा रहे हैं। तो हम इनसे उल्टा सवाल ये पूछना चाहेंगे, अगर इतना ही इफेक्टिव था ये पोल्यूशन को काबू करने के लिए तो 2017 और 2018 में उन्होंने ये स्कीम लागू क्यों नहीं किया? दूसरी बात ये है कि दिल्ली में जो आप ऑड इवन लागू कर रहे हो, और ये सवाल हमने बार-बार उठाए हैं कि आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट को ऑगमेंट जब तक नहीं करोगे तब तक ये आम आदमियों के लिए, आम जनता के लिए बहुत ही मुसीबत हो जाएगी। क्योंकि हमने देखा कि 2013 में जब कांग्रेस सरकार हम छोड़ के गए थे, दिल्ली में डीटीसी बस फ्लीट्स 5445 के करीब थे, अबाउट 5500। वो कम होके आज अबाउट 3700 डीटीसी बसेस चल रहे हैं। दिल्ली में रिक्वायरमेंट बसेस की पब्लिक ट्रांस पब्लिक बसेस की है 11,000 और क्लस्टर बसेस वगैरह सब कुछ मिला के लगभग 5,000 के करीब ये बसेस चल रहे हैं। पिछले 5 साल में केजरीवाल जी एक भी बस, नए बस डीटीसी में ऐड नहीं किए हैं।
दूसरी तरफ से वो ऑड इवन कर रहे हैं। हम मेट्रो की बात देख ले, मेट्रो में थर्ड फेज में 130 किलोमीटर एक्स्ट्रा चालू हो गया, लेकिन जो the target was that there would be about 40 lakh passengers per day, लेकिन क्योंकि मेट्रो में आप दो दफे फेयर हाइक किया सेंट्रल गवर्नमेंट और दिल्ली गवर्नमेंट मिलकर, तो वो टारगेट 40 लाख नहीं, वो टारगेट सिर्फ 30 लाख में आके अटका हुआ है। तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट आप जब तक ऑगमेंट नहीं करोगे, ऑड इवन स्कीम चालू करने का मतलब क्या, आ, उसका मतलब क्या है समझ में नहीं आता। और जबकि ये एनजीटी का भी या दूसरा कोई भी अगर हम डेटा, रिलायबल डेटा हम देखें तो किसी भी डेटा से ये साबित नहीं होता है कि odd even has actually managed to control pollution. दूसरी बात आपने कहा कि 20,000, पहले तो 2,000 की फाइन थी, अभी 20,000 की फाइन लगाने की बात कर रहे हैं। देखिए, अगर हम दिल्ली की बजट हम देखें, Delhi used to be a fiscal surplus, revenue surplus state, लेकिन लगातार हम पिछले पांच साल से देख रहे हैं ये फिस्कल सरप्लस के जो परसेंटेज हैं वो धीरे-धीरे कम होते आ रहे हैं। और पिछले साल you know I think Delhi has become a revenue deficit state. तो केजरीवाल जी जो अलग-अलग फ्री बिजली, फ्री पानी, फ्री राइडरशिप फॉर वुमेन, इतने सारे फ्री स्कीम्स चालू कर रहे हैं, उसका पैसा कहाँ से आएगा? उसका पैसा कहाँ से आएगा? तो लगता है कि केजरीवाल जी अपने पॉकेट से तो नहीं देंगे, तो दिल्ली सरकार से ये खाली होते हुए जो आ, उनका जो बजट है उसी को पूरा करने के लिए केजरीवाल जी ये बीस हजार रुपए की फाइन लगाने की आ, बात कर रहे हैं। और इसमें हम और भी एक पूछना चाहेंगे कि इन, इन लोगों ने ट्रैफिक फाइन्स वगैरह बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए हैं, ठीक है, उसमें मैं कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगी, लेकिन आप जब फाइन बढ़ा रहे हो साथ साथ फैसिलिटीज भी तो बढ़ाना चाहिए। फाइन आप कर रहे हो लेकिन साथ में जो पॉट होल्स है, रास्ते में जो गड्ढे हैं, उसको कौन ठीक करेगा? जो नॉन फंक्शनिंग ट्रैफिक लाइट्स हैं उसको कौन ठीक करेगा? तो ये सारे सवाल का जवाब सेंट्रल गवर्नमेंट और दिल्ली गवर्नमेंट दोनों को देना जरूरी है।